हाँ दोस्तों नमस्कार, आदाब, बहुत बहुत अभिनंदन। आज अपने जो Topic है वो carboxylic acid and its derivative and N containing compound, इसके भी सेम 75 क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, the general formula, the general formula this means R C double bond O O C double bond O. ये क्या है पूरा ग्रुप? ये है एनहाइड्राइड। क्या है? एनहाइड्राइड। तो आंसर तो अपना हो गया ये, लेकिन इसकी थोड़ी सी डिटेलिंग बात करें तो इसमें ये भी पूछ सकता है कि एनहाइड्राइड में दो कैटेगरी होती है, सिमेट्रिकल एंड अनसिमेट्रिकल। सिमेट्रिकल मतलब बीच से काटो, दोनों तरफ क्या हो, सेम हो। जैसे ये है C S three C double bond O O C O और यहाँ एच, कोई अलग ग्रुप हो, इसको काटा बीच से तो ये क्या है, अनसिमेट्रिकल। और यही C S three C double bond O O C O C S three, इसको बीच से काटा तो ये क्या हो गया, सिमेट्रिकल। ठीक है, सिमेट्रिकल के लिए सिंपल सा, जैसे मान लीजिए आपका ये, ये सिमेट्रिकल है कि अनसिमेट्रिकल? क्या है ये? सिमेट्रिकल नहीं, क्या है ये? अनसिमेट्रिकल, क्योंकि इधर बाल की डेंसिटी अधिक है, इधर बाल की डेंसिटी कम है। ठीक है, सिमेट्रिकल के लिए अपने क्या चाहिए, यहाँ पे ये तेरे नाम याद आ रहा है, अब इसको काट दिया बीच में तो ये क्या हो जाएगा, सिमेट्रिकल, मतलब दोनों तरफ बाल की डेंसिटी क्या होगी, सेम। तो इसमें क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है, मूल क्वेश्चन में आते हैं, अपने से तो सिर्फ पूछा है क्या, कौन सा एनहाइड्राइड है, ये पूछा गया एनहाइड्राइड। इसमें ये भी पूछ सकता था कि सिमेट्रिकल एनहाइड्राइड या अनसिमेट्रिकल एनहाइड्राइड, ये भी ऑप्शन में देता। तो यहाँ पे दोनों तरफ आर आर सेम है तो ये क्या हो जाता, सिमेट्रिकल एनहाइड्राइड। समझ गए? आगे की थोड़ी बात करता तो ये बात आप कर लेते। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
एसिटेमाइड, स्टार्टिंग से अपने बात करते हैं कि कॉमन नेम याद करो। Functional group containing carbon, one carbon है तो प्रीफिक्स क्या यूज करते हैं, फॉर्म, टू कार्बन है तो एसिड, और क्या आगे है, एमाइड। तो एसिड एमाइड क्या है, C S three C O N H two. कितने कार्बन है, वन, टू कार्बन है, तो टू कार्बन के लिए प्रीफिक्स क्या होगा, एसिड। और C O N H two group है, इसका सफिक्स क्या होता है, एमाइड, तो इसका नाम क्या हो गया, एसिड एमाइड। सिंपल सी बात है बहुत, ठीक है। बच्चे परेशान होते हैं कि सर कुछ एक वो कोई अभ्यास सीट आई उसमें दो क्वेश्चन, अरे तो एक या दो क्वेश्चन यही टफ, और तो सीधे सिंपल से मैटर रहेंगे, बात समझ रहे हो। तो एसिटेमाइड कितने ऑक्सीजन है इसमें, वन। अब इसमें क्वेश्चन ये भी एसिटेमाइड की B R two K O H के साथ रिएक्शन करो, ये आया वो क्वेश्चन है। अपना मूल एसिटेमाइड देने का कि एसिटेमाइड का स्ट्रक्चर आप रिकॉल कर लो, ठीक है ना। क्वेश्चन में कोई दम, अगर एसिटेमाइड आता है तो कुछ नहीं, अब आगे एसिटेमाइड की कुछ भी पूछ सकता है। नेक्स्ट आगे आ जाइए, अगला क्वेश्चन है which is most acidic. Pure NCERT की बात इसमें करेंगे अपने। एसिड, Carboxylic Acid के एनसीईआरटी पे आप चले जाइए। सबसे पहले आप देखेंगे तो उसमें लिखा गया होगा formic acid is more acidic than aromatic acid, और aromatic acid is more acidic than aliphatic acid. हुआ, aromatic acid is more acidic than aliphatic, और फॉर्मिक एसिड एरोमेटिक एसिड से भी अधिक एसिडिक होगा। उससे भी अधिक एसिडिक कौन होगा बेटा, कौन सा? अगर जो इसमें कार्बन के पास कोई माइनस आई वाला ग्रुप लगा दिया तो वो फॉर्मिक एसिड से भी अधिक एसिडिक होगा। एरोमेटिक एसिड से कम कौन सा होगा, एलिफेटिक, और एरोमेटिक से कौन सा हो गया, फॉर्मिक। इससे भी अधिक एसिडिक कौन सा होगा, अगर COH के ठीक बगल वाले कार्बन पे क्या लगा दिया आपने, माइनस आई। बात पकड़ना, प्योर एनसीईआरटी की बात, ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं कई बार। तो देख लो, ये तो एरोमेटिक एसिड, ये तो एलिफेटिक सिंपल कम है, ये simple C S three plus I effect, यहाँ सी एल पे क्या लगा है, माइनस आई, ठीक है ना। तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन होगा, फर्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, याद आ गई ना बात, aromatic acid is more acidic than aliphatic, और एरोमेटिक से कौन होगा, फॉर्मिक, और फॉर्मिक से भी अधिक कौन होते चले जाएंगे, जहां COH के ठीक बगल वाले कार्बन पे क्या लगा हो, माइनस आई। कोई दिक्कत? ठीक है, ये क्वेश्चन है। हम्म, यहाँ एच जी प्लस टू है, ठीक है ना। तो एच सी ट्रिपल बॉन्ड, ये है एसिटिलीन, H G plus two dilute H two S O four, ठीक है। कौन सी रिएक्शन बेटा? खुसरोव रिएक्शन। कौन सा, अ, रे-, ये कौन सी होती है? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, ठीक। C H double bond C H O H tautomerize कर दिया, C H three C double bond O H, इसका ऑक्सीडेशन कर दिया तो क्या हो जाएगा? C H three C O O H. Option में चले आओ, क्या आ जाएगा? एन एसिड, ठीक है। नेक्स्ट चलें, Reimer Tiemann reaction. Reimer Tiemann reaction याद है? Phenol C H C L three N A O H aqueous N A O H, क्या बनेगा? O H C H O. यही है राइमर टीमन रिएक्शन, अपने आप में यही क्वेश्चन है। इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा करें। C H C L three plus N A O H क्या हो गया? N A C L plus H two O plus C C L two. ये क्या है? डाइक्लोरोकार्बीन, डाइक्लोरोकार्बीन, ठीक है ना। सी सी एल सी एल, एक दो तीन चार पाँच छः, कितने इलेक्ट्रॉन हैं? सिक्स इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रोफाइल है, बिल्कुल है। एट इलेक्ट्रॉन से कम होगा तो इलेक्ट्रोफाइल, और यही अटैकिंग स्पीसीज है, मतलब इसमें जो इंटरमीडिएट है वो क्या है? कार्बीन, ठीक है। नेक्स्ट चलें, सही है ना। Next question number six, acetyl chloride can not be obtained by treating with acetyl, ठीक, बहुत शानदार question. Acetic acid C H three C O O H, यहाँ बनना है C H three C O C L. क्या क्या लगा सकते हो? S O C L two आ जाए तो भी हो जाएगा, पी सी एल फाइव तो भी हो जाएगा, पी सी एल थ्री तो भी हो जाएगा, ठीक है, ठीक है ना। कौन सा नहीं होगा? सी एच सी एल थ्री, ये नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें हल्का सा मिसप्रिंट है, यहाँ कर दो एम जी बी आर, कर दिया एम जी बी आर लिख दिया सबने। अब आ जाओ नीचे, M G B R C double bond O double bond O minus और ये प्लस, तो ये बन गया C O O M G B R. ठीक है बेटा, अब क्या करना है, hydrolysis, H plus O H minus C O O H, क्या बना आंसर सेकंड। ठीक है, कोई दिक्कत? या एम जी बी आर आप कर लेना, कर लिया ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Question number 8, which reaction is used for the preparation of alpha bromo acetic acid? Alpha bromo acetic acid ये कह रहा है कैसे होगा, तो ये एसिटिक एसिड लिया हम लोगों ने PBr2, यहाँ ध्यान रखना स्मॉल अमाउंट में है। ये रिएक्शन दे के नाम पूछ लेगा या ये दे के ये प्रोडक्ट पूछ लेगा, कुछ भी पूछ सकता है। तो ये कौन सी रिएक्शन है, एच बी जेड रिएक्शन है, हेल बोलार्ड जेलेंस्की रिएक्शन। ठीक है, सही समझ गए ना। कोल्बे तो अलग है, फिनॉल की सी O two N A O H वाली, सैलिसिलिक एसिड, राइमर टीमन अभी बताया, पर्किंग एल्डिहाइड से, बेंजल्डिहाइड से आप एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करके सिनेमिक एसिड वगैरह बनाते थे। ठीक है ना, तो इसमें आंसर कौन सा होगा, थर्ड। ठीक है, ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है 9, इस पर बात करते हैं। सिंपल सी बात है, C S three C O N H two N N two H C L के साथ, तो पहले तो इसी की रिएक्शन कर लो, N A N O two plus H C L, क्या हुआ, N A C L plus H N O two. ठीक है ना, अब देखो C S three C double bond O N H H, देखना है छोटा सा क्वेश्चन लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है ये। H N O two O H N double bond O, ठीक है, कलर चेंज कर दे रहे हैं ये या, ठीक है ना। अब इसका बना तो क्या बनेगा, C S three C double bond O O H plus N two plus H two O. शानदार क्वेश्चन है, आंसर क्या हुआ, फर्स्ट। ठीक है, कोई दिक्कत, पॉज करके आराम से देख लो, मिटा दें। नेक्स्ट, Salicylic acid is prepared from phenol. ये है राइमर टीमन का ही क्या है एप्लीकेशन। किसका एप्लीकेशन है? राइमर टीमन। जैसे फिनॉल है, C S C L three K O H use करते थे तब तो क्या बनता था? सी एच ओ, और यही C C L four N A O H use कर देंगे तो क्या बनेगा? ओ एच और यहाँ C double O H, salicylic acid. तो कौन सा आंसर हुआ? फर्स्ट। बोलो कोई दिक्कत? Next, hmm, which of the following acid has the smallest dissociation constant? निम्न में किस अम्ल का वियोजन गुणांक सबसे कम है? मतलब कौन सबसे कम एसिडिक है? तो यहां याद करना आप डीएनपी रूल। क्या याद करना? DNP rule, distance number power, D N P, distance number और ये पावर। जितना पास होगा एसिडिटी उतनी अधिक होगी, माइनस है जितना पास होगा एसिडिटी उतनी ही अधिक होगी, दूर होगा तो एसिडिटी कम होगी। यहाँ देखो सी एच के एक तो माइनस आई स्ट्रांग है, इसकी एसिडिटी तो अधिक होगी। यहाँ पास है, देखो अब दूर वाले दो हैं, दो कार्बन के बाद दो कार्बन, तीसरे कार्बन पे वन टू थ्री पे यहाँ एफ लगा है, यहाँ तीसरे कार्बन पे one two three B R लगा है। एफ और बी आर में किसका माइनस आई इफेक्ट कम होता है? बी आर का। भाई माइनस आई क्या होता है? F C L B R और ये आई, भाई ये तो पास है और ये भी बी आर पास है, तो डी एन पहले तो डिस्टेंस ही देखना है, पास है दूर वाले में, इसमें इसमें क्या है, अब नंबर भी सेम है, पावर किसका अधिक है, इसका, ये अधिक एसिडिक, मतलब अगर इसकी ऑर्डर की बात करते हैं ना तो सबसे अधिक आता है फर्स्ट, फिर फोर्थ, फिर सेकंड, फिर थर्ड। तो सबसे कम डिसोसिएशन कांस्टेंट किसका होगा? थर्ड। ऑर्डर की बात कर ली अपनों ने। नेक्स्ट, राइमेटिक कार्बोक्सीफिनॉल को जिंक डस्ट के साथ, जब राइमेटिक अभिक्रिया से प्राप्त कार्बोक्सीफिनॉल को जिंक, ठीक है फिनॉल है और कार्बोक्सीफिनॉल की बात कर रहे हैं, मतलब आप राइमर टीमन के एप्लीकेशन की बात करोगे, C C L four N A O H, यहाँ क्या हो गया O H C O O H. अब इसकी जिंक डस्ट, जिंक डस्ट क्या हो जाएगा? Benzoic acid. आंसर क्या हो गया? फोर। ठीक है, next, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। C S three O H, C S three किसी भी एसिडिक हाइड्रोजन वाला कंपाउंड ग्रिग्नार रिएजेंट के साथ रिएक्शन किया है एन जी एक्स के साथ, तो ये प्लस, ये माइनस, ये माइनस और ये प्लस, क्या बना? C H four. C H four नहीं, इसमें दे रखा है C S three C O X इस फॉर्म गलत है, हाइड्रोकार्बन सही है, एसीटोन गलत है, एल्कोहल इस फॉर्म गलत है, तो आंसर क्या हुआ? सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following reduce Tollens reagent. Tollens reagent को कौन रिड्यूस करेगा? ठीक है, तो टॉलेंस रिड्यूस, रिड्यूशन के लिए क्या है? एल्डिहाइड होना चाहिए, ठीक है, बेंजल्डिहाइड भी हो सकता है, कीटोन होगा? नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, कीटोन नहीं होगा। फॉर्मिक एसिड होगा? होगा। फॉर्मिक एसिड आपको रिड्यूस करेगा, मतलब कौन कौन रिड्यूस करते हैं? एल्डिहाइड रिड्यूस करते हैं, एरोमेटिक एलिफेटिक दोनों एल्डिहाइड, टॉलेंस अभिकर्मक का अपचयन करता है, ठीक है, एल्डिहाइड कीटोन नहीं करेगा, ठीक है ना, ग्लूकोज फ्रक्टोज करेगा, याद आ रहा है? अरे इसे समझो कौन टॉलेंस एजेंट के साथ रिएक्शन करेगा, एल्डिहाइड कर लेगा, एलिफेटिक एरोमेटिक दोनों एल्डिहाइड करेगा, कीटोन नहीं करेगा, फॉर्मिक एसिड करेगा, यस फॉर्मिक एसिड करेगा। तो इसमें एसिटिक एसिड सिट्रिक नहीं, तो क्या होगा आंसर? Formic acid, ठीक है ना, ये लिखवाएगा, नोट करके लिखवाया गया होगा सब प्रॉपर। नेक्स्ट, नेक्स्ट कौन है? ठीक है, पहले इसको लिख लेते हैं। C S C L three oxidation करोगे तो ये क्या हो जाएगा? सी ओ सी एल, बोलो C, C O H, C O O H, S O C L two क्या हो गया? C O C L, N A N three, C बन जाएगा, एन ए सी एल निकल गया, सी ओ एन थ्री, ये टोलिन है, ये ऑक्सीडेशन पे हुआ है, ये, ये क्या किया है? S O C L two की रिएक्शन करी है, और ये क्या किया है? एन ए एन थ्री की रिएक्शन करी है, करिए। अब इसकी कर रहे हैं हीट, हम्म, क्या करी है? हीट। तो हीट करोगे तो इसमें सी ओ और एन टू क्या हो गया? बाहर निकलेगा, सी ओ एन।
ठीक है, ठीक है ना। अब ये इसको देगा और ये क्या हो जाएगा, रीअरेंजमेंट। रीअरेंजमेंट होगा तो C six H five N, देख रहे हो ना, एन सी ओ, इसने इसको दिया तो ये आ गया इधर, एन डबल बॉन्ड सी, पूरा लिख दें, N double bond C double bond O. अब इसके आगे अगर जो हाइड्रोलिसिस वगैरह दे रखी होगी तो कुछ काम बनता, लेकिन इसमें क्या दे रखा है, सिंपल हाइड्रोलिसिस देने की हीटिंग, तो ये क्या हो जाएगा, फेनिल आइसोसाइनेट। बोलो, इसी में हाइड्रोलिसिस देते तो यहाँ से क्या बन जाता है, एनिलीन। याद आ रही है, देख लो एक बार को रिएक्शन देख लिया, तो फेनिल आइसोसाइनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 16, L I L H four, ये बन जाएगा C S three C H two O H. हाँ बेटा कौन सी रिएक्शन है, ध्यान बताओ। आयोडोफॉर्म, तो ये क्या हो जाएगा, सी एच आई थ्री। अरे देखो इसको ऐसे लिख दें, C H three C H O H H. बोलो आयोडोफॉर्म हो गया। अब इसकी ए जी डस्ट सी एच, बार बार चीजों को लिख रहे हैं कि इसको ध्यान रखो, six A G I I I C H S C triple bond C H, ठीक है ना। आंसर क्या हो गया, थर्ड। बोलो हो गई बात। नेक्स्ट क्वेश्चन, एसिड की P two O five, simple लिख लो ऐसे, C S three C O O H H O C O C S three, P two O five के साथ रिएक्शन क्या बना, C S three C O O C O C S three, क्या बना, एनहाइड्राइड। बोलो सही है। नेक्स्ट बोलो भाई, क्वेश्चन नंबर 18, ठीक है, अमोनिया दे रखा है। और देखो यहाँ बहुत एनसीईआरटी बहुत बेस की बात सुनो, C S three C O O H, अगर ये बात करते हैं एन एस थ्री, किसके बात करते हैं एन एस थ्री, तो ये क्या होता है C S three C O O N H four. ध्यान से सुन लो ये बात, कई बार लफड़े में ऐसा दिया जाता है। अब हीट दिया गया तो यहाँ पे एच टू, तो ये हो जाएगा C S three C O N H two. Hmm, phthalic acid से लिया गया, थैलामाइड, थैलीमाइड, याद करो थैला और थैलिया भी इसको लिख दे रहे हैं फिर दोबारा। पी टू ओ फाइव क्या हो जाएगा ये C S three C triple one N, सही है, कोई दिक्कत? तो आंसर क्या हो जाएगा एसीटोनाइट्राइल, ठीक है ना। ये तो इस क्वेश्चन का आंसर पहले देख लो, हो गया। ये एन एस थ्री हीट के बाद ये बनेगा। इसकी थोड़ी सी और बात करें तो हम इसकी बात कर लेते हैं, रुक जाओ, थोड़ी सी और बात, ये याद आ रहा है थैलिक एसिड, ठीक है ना, twice N S three C O N H, heat ही कर दे रहे हैं चलो, तो C O N H two हम डायरेक्ट हीट कर दिया हमने, हाँ, नहीं तो एक स्टेप और बढ़ा सकते थे। तो थैलिक एसिड केवल एन एच थ्री के साथ रिएक्शन, तो यहाँ सॉल्ट बनता, तो ये हो गया थैलामाइड, क्या हो जाएगा थैलामाइड, और फिर हीट कर दिया तो यहाँ से C O N H C O N H, ये थैला और ये थैलीमाइड, सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, 19 में पूछा है which of the following order of acidity पूछा है। क्या पूछा है? ऑर्डर ऑफ एसिडिटी। तो सबसे अधिक एसिड सल्फोनिक एसिड से, sulphonic acid, acid, phenol, alcohol, S, alkyne. यहाँ पे एच टू ओ दे रखा है, ठीक है ना। यहाँ आर ओ एच दे दिया एक, थोड़ा सा यहाँ पे एक मुद्दा है। वैसे आर ओ एच दे दिया तो तुम एथेनॉल ही मानना, नहीं तो एच टू ओ से अधिक हम यहाँ बोल दे रहे हैं, इसमें आंसर तो हम क्लिक कर देंगे काम, लेकिन ध्यान से सुन लो। एसिड इसका तो कोई वही तो सही है, एल्कोहल और वाटर में H two O is more acidic than alcohol, but methanol is more acidic than H two O.
ठीक, एक्सेस में वहां पे है, लेकिन यहाँ पे मामला सीधे आर ओ एच दे रखा है, तो R O H consider as C two H five O H, ठीक है ना। तो आंसर थर्ड। लेकिन मेथनॉल स्पेसिफाई कर देता तो मामला थोड़ा सा डिस्टर्ब हो सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आर ओ एच इसको लेके काम करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ठीक है ना। एसिटिक एनहाइड्राइड एस्प्रिन बनाता है, तो एस्प्रिन एसिटिक एनहाइड्राइड एल्डिहाइड नहीं, इसको उठाते हैं। एस्प्रिन बनने के लिए बता दे रहे हैं O H C O O H anhydride C S three C O O C O C S three, ठीक है ना। तो ये बन जाएगा आपका O C O C S three C O O H plus C S three C O O H, ठीक है ना। तो यही क्या है, एस्प्रिन। दर्द और बुखार दोनों में प्रयोग होता है, याद आ रहा है। नेक्स्ट, ये भी एनसीईआरटी का ही है। एसिड हैलाइड बनता है जब पी सी एल फाइव, तो एसिड के साथ C S three C O O H P C L five के साथ रिएक्शन करोगे तो क्या बनेगा, C S three C O C L. तो एसिड हैलाइड किससे बनेगा, पहले ही ऑप्शन है कौन सा, फर्स्ट, सही है, तो फर्स्ट हो गया। नेक्स्ट ट्वेंटी टू, ऑर्डर ऑफ, इसको JEE है, PMT ने एक बार इसको क्वेश्चन दिया था, order of acidity, fluoroacetic, chloroacetic, bromoacetic, chloroacetic acid, fluoroacetic acid, bromoacetic acid और एसिटिक एसिड। सबसे अधिक फ्लोरो, ये तो सब में कॉमन है। अब सिंपल क्या देखोगे, माइनस माइनस आई किसका दिखोगा, F C L B R. First twenty two का आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट, ठीक है ना। नेक्स्ट चलते हैं, वही जिसकी हम बात कर रहे थे कि आ जाएगा आपके साथ क्वेश्चन की एसिड एमाइड है जिसकी reaction B R two, PMT में आया क्वेश्चन है इसलिए इस पर बात कर रहे थे हम, ठीक है ना। तो एसिड एमाइड, अब जब तक एसिड एमाइड का आप स्ट्रक्चर लिखना नहीं जानोगे कोई फायदा नहीं। तो एसिड एमाइड ही हो गया C H three C O N H two, कितने कार्बन है, दो कार्बन है, एसिड हो गया, और सी ओ एन एच टू का सफिक्स क्या हो गया, एमाइड। किसके साथ reaction, N A O B R.
ठीक है, कौन सी रिएक्शन है? हाफमान ब्रोमाइड रिएक्शन, याद है? R C O N H two, इसकी बात करते हैं हम, पहले सभी बात पॉइंट कर दे रहे हैं। B R two N O H ऐसे दे रखा होगा, क्या बनेगा? सी ओ डिलीट हो जाएगा, आर एन एच टू। लिख लेना बेटा, भूल रहे हो तो, अगर याद है तो हमारी फ्रिक्वेंसी मैच हो रही है आपसे, वो बातें याद हैं तो बता देना। कितने मोल बी are to का यूज, यूज होगा? एक मोल। एमाइड से क्या चेंज होता है? एमीन। कितने मोल एन ओ एच का प्रयोग होगा? ये सब JEE मेन में आ चुके हैं, इसमें रिपीट हो सकते हैं, ठीक है ना। तो कितने मोल? एक mole B R two, four mole N O H, ठीक। यहाँ क्या बनेगा? C S three, C S three N H two. Answer कौन सा हो गया? थर्ड। बोलो नेक्स्ट क्वेश्चन 24, आर सी ओ एच से R C H two O H, कौन सा क्वेश्चन है? 24। हम्म, जाहिर सी बात है, क्या हुआ है यहाँ पे? क्या हुआ बेटा? रिडक्शन हुआ है। क्या हुआ है? रिडक्शन। तो रिडक्शन के लिए देखो एन अल्कोहल है, एल्यूमिनियम आइसोप्रोपाइल, ये टू डिग्री अल्कोहल को कीटोन में चेंज करता है। तो सिंपल इसमें R C O O H L I L H four किसमें चेंज होगा? R C H two O H. तो आंसर कौन सा होगा? L I L H four. Hmm, N A B H four, ध्यान से सुन लो यहाँ पे, N A B H four does not reduce ester, anhydride, acid. N A B H four acid को ना रिड्यूस करता है, ना ही एस्टर करता है, ना आर सी ओ सी एल ओ करता है। एन ए बी एच फोर, यहाँ पे N A B H four प्रयोग नहीं कर सकते, ठीक है ना। 24 हो गया। 25, nitration of benzoic acid, ये है सिंपल बेंजोइक एसिड और इसका क्या करना है? Nitration, H N O three plus H two S O four. Electrophile क्या होगा इसका? एन ओ टू प्लस। अब सी ओ एच क्या है? एक्टिवेटिंग ग्रुप की डीएक्टिवेटिंग ग्रुप? बोलो। कईयों बार से कहते आ रहे हैं, और बेंजीन रिंग के ऊपर एक्टिवेटिंग ग्रुप है तो आप क्या करोगे? ऑर्थोपैरा। डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है तो कहां ले जाओगे? मेटा। ठीक है, इसमें कोई लफड़ा? तो बेंजीन के ऊपर सी ओ एच है, एक्टिवेटिंग है कि डीएक्टिवेटिंग? डीएक्टिवेटिंग ग्रुप, तो ये कहां ले जाएगा? मेटा पे।
C O O H N O two. यहाँ स्ट्रक्चर ना बना के क्या दिया है, नाम, तो one two three, three nitrobenzoic acid. बार बार कहते हैं इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस, 75 क्वेश्चन अलार्म आगे लगाया, हर क्वेश्चन देखो कितने सेकंड में, कितने किसमें मिनट टाइम, 10 20 30। ऑर्गेनिक के क्वेश्चन आप 30-40 सेकंड से अधिक नहीं लेने हैं। कोई एक आ, एक आध आ गया, कोई बड़ा सा आपको पढ़ना वढ़ना है तो कोई, ये तो PMT में 15-17 क्वेश्चन आएंगे, उसमें 10 मिनट लगना है यार। नेक्स्ट, हिंसबर्ग, क्या होता है हिंसबर्ग रिएजेंट, इसमें तो ये पूछा है, लेकिन हिंसबर्ग रिएजेंट क्या करता है, 1 degree 2 degree 3 degree amine को डिस्टिंग्विश करता है, विभेदित करता है। ठीक है, तो हिंसबर्ग रिएजेंट क्या है, C six H five S O two C L, इसी को कहते हैं हिंसबर्ग रिएजेंट। ठीक है ना, कौन सा है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये आ गया। हिंसबर्ग रिएजेंट क्या करता है बेटा, 1 degree 2 degree 3 degree amine को डिस्टिंग्विश करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, acidic strength. 27 में क्या पूछा है, एसिडिक स्ट्रेंथ, माइनस आई देख लो कितना अच्छा है। हम्म, तो हमने डिस्टेंस नंबर पावर यही देखना है। अगर डिस्टेंस सेम हो गई तो देख लोगे नंबर, फिर देख लोगे पावर। जैसे CCl3, यहाँ एक NCERT की बात को उठाया गया है, NO2, CCl3 NO2 में किसका माइनस है ये दिखा है CCl3। बोलो, खुश रहो यार, एग्जाम थोड़ा आगे निकल गया, बच्चे आज काफ़ी मिले थे और बात सही है कि आदमी पढ़ रहा है फिर अचानक उसके लिए टारगेट बना के, लेकिन आपको रुकना नहीं है, फिर लग जाओ, क्योंकि इसी में ये सब पूरा इस साल का गेम, पढ़ाई लिखाई तो एक अलग बात हो जाएगी, माइंड गेम बहुत तेज चलेगा इसमें। आप यहाँ से कैसे सोचते हो, अपने आप को किस टाइप से पेशेंस में रखते हो, ये इस साल का बहुत बड़ा मुद्दा है। ये आदमी कितने अच्छे अच्छे बच्चे इसमें दिक्कत में आ जाएंगे, क्योंकि वही चीज़ चार बार पढ़ना बहुत मुश्किल काम है और वो इस तैयार कर लिया। तो इसमें एक इस बार एवरेज बच्चों को थोड़ा मौका है, थोड़ा किसी का कोई Topic वीक है उसको सुधारने का मौका है, एग्जाम तो होगा ही होगा, समझ गए। तो अपने हिसाब से उसको सेट करो कि कैसे आप अपने मेंटल लेवल को सेट करके आपको फिर दोबारा लग जाओ। ये नहीं कि आपने जुलाई का बनाया था यार वो एग्ज़ाम नहीं हुआ, आप सितंबर में चला गया। यही इसी को दिमाग को संतुलित करना आपको, तो कोई परेशानी की बात नहीं है, जो चीज़ है वो सबके साथ है। हम्म, तो चलते रहो बेटा। अब ये है वही एसिडिक स्ट्रेंथ CCl3। अब डिस्टेंस तो देखो इधर सेम डिस्टेंस चल रही है सब में ना, यहाँ सी एल है, यहाँ एफ है। अब नंबर, इसमें तीन सी एल है और इसमें एक फ्लोरीन है। भाई डी एन पी याद है ना, पहले क्या देखेंगे, डिस्टेंस बराबर हो गया तो हम देखेंगे नंबर, संख्या किसके अधिक है। भाई एक एफ है उधर तीन सी एल है, तो तीन सी एल को अधिक लोगे तो सबसे अधिक ये, फिर ये। अब इसमें एक सी एल माइनस आई, ठीक है ना। यहाँ यहाँ क्या देखा है, पावर, यहाँ एफ है, यहाँ सी एल, तो distance number power, D N P rule दो बार कर चुके इसको, ठीक है। 28 क्लेमेंसन रिडक्शन, आरसीओएच की पीसीएल फाइव के साथ रिएक्शन तथा केसीएन के साथ जल गठन किया गया, उसके क्लेमेंसन किया गया। चलो देख लो, 28 है ना, ठीक। R C double O H P C L five R C O C L K C N R C O C N, ठीक है। अब इसकी क्या करी गई, हाइड्रोलिसिस करी गई, हाँ, H plus O H minus, C N की जब हाइड्रोलिसिस करते हैं H plus O H minus minus plus minus plus minus plus O H O H O H, यहाँ से क्या निकल गया एच टू ओ, क्या हो गया सी ओ ओ एच, यही तो हुआ हुआ, ठीक है। तो अब यहाँ क्या हो गया, R C double bond O C O O H. अब यहाँ कर दिया क्लेमेंसन। क्लेमेंसन काम क्या है, हम्म, सी ओ किसमें चेंज करना, सी एच टू में। क्लेमेंसन रिडक्शन में सी ओ किसमें चेंज होता है, सी एच टू में। तो आंसर कौन सा हो गया, सेकंड। पूरी रिएक्शन लिखी हुई है। ऐसी रिएक्शन आने की संभावना बढ़ेगी बेटा। नेक्स्ट चलें, हम्म, एल्डिहाइड कीटोन की एचसीएन के साथ रिएक्शन, रिएक्टिविटी एचसीएन के साथ रिएक्शन का ऑर्डर होगा स्टेरिक हिंड्रेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। ध्यान सुन लो, ध्यान सुन लो, एचसीएन जनरली कार्बोनिल कंपाउंड कौन सी रिएक्शन देते हैं, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन। अब एचसीएन है, N H C O three aldehyde ketone के साथ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, सबका ऑर्डर एक है और सब ये बहुत पूछे जाते हैं। सबसे पहले स्टेरिक हिंड्रेंस बता दिया, सबसे पहले एलिफेटिक एल्डिहाइड, फिर एरोमेटिक एल्डिहाइड, फिर एलिफेटिक कीटोन, फिर एरोमेटिक कीटोन। देखो 10 साल पेपर कई बार क्वेश्चन पूछे गए, लोग उल्टा सीधा पता नहीं क्या क्या करते हैं, क्योंकि वो एनसीईआरटी को ही इर्द गिर्द देगा ना, 12वीं के एग्जाम है, कोई थोड़ा पीएचडी का उठा के दे देगा, नहीं देगा।
तो हाँ, कुछ बच्चे परेशान हो रहे हैं डेली लाइफ पे, तो उसमें स्ट्रक्चर तो एनसीईआरटी का है बेटा, कुछ अभ्यास सीट वगैरह में कह रहे हैं कि ऐसे क्वेश्चन, तो वो एनसीईआरटी के, तो एनसीईआरटी तो आपको पढ़नी ही पड़ेगी। अब यहाँ C S three C H S C N के साथ रिएक्टिविटी ऑर्डर न्यूक्लियोफिलिक, का न्यूक्लियोफिलिक एडिशन है और रिएक्टिविटी का ऑर्डर इन्वर्सिव स्टेरिक हिंड्रेंस। सबसे पहले एलिफेटिक एल्डिहाइड, फिर एरोमेटिक एल्डिहाइड, फिर एलिफेटिक कीटोन, फिर एरोमेटिक कीटोन। यहाँ तो रिएक्शन करनी है अपने को, C S three C O H H C N H plus C N minus, ये माइनस और ये plus, C S three C O H H और यहाँ सी एन। अब क्या कर दो, हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस करोगे C S three C O H H और यहाँ सी ओ ओ एच, ठीक है ना। ट्वेंटी नाइन का थर्ड, ठीक है। Next, lactic acid molecule has, lactic acid वही लिख दिया, C S three C O H H C O H. कितने किरल कार्बन है, किरल कार्बन कितने हैं, वन ही तो है, वन किरल कार्बन। हम्म, कंपाउंड तो हम डीएल करते, किरल कार्बन पूछा है, सिंपल वन करो, ठीक है ना। नेक्स्ट, उसमें किरल कार्बन पूछा तो एक, कंपाउंड पूछा तो डीएल तब लगाते आप, ठीक है ना। C S three C O H, लिखे reaction, C S three C O C L, benzene के साथ C O C H three, S C N C O H C H three और यहाँ क्या हो गया, सी एन। हाइड्रोलिसिस करोगे C O H C H three, C N के हाइड्रोलिसिस में क्या बनेगा बेटा, सी ओ एच। आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट, सही है। सिस्टमेटिक रिएक्शन लिखी हुई है, सी एन के हाइड्रोलिसिस पे सी ओ एच बनता है, ठीक है। Thirty two, which of the following compound can be obtained by the uh, by the acid hydrolysis of RCOCl? ठीक है ना, acid hydrolysis of RCOCl यही है, ठीक है। RCOCl की अगर हाइड्रोलिसिस करते हैं आप, तो क्या बनेगा, R C O O H, यही बनेगा, ठीक है ना। अब इसमें आपके दिमाग में ये चलेगा ये क्यों इसमें है, इसमें दोनों में तो आर सी ओ एच है, इसमें H C O C L generally exist नहीं करता, इस वजह से इसको आंसर नहीं दे रखा, ठीक है ना। याद है आर सी ओ रोजनमंड के साथ आर सी ओ सी एल के H two P D B S O four के साथ रिएक्शन कर। अब इसमें Best आंसर देने को अपने दे सकते हैं, लेकिन इन चारों में Best आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट, क्योंकि generally H C O C L does not exist. अच्छा क्वेश्चन, छोटे पे सीधे में गलत होगा, ये बात तो सेट है कि टफ क्वेश्चन आप गलत नहीं करते क्योंकि उस पर ध्यान देते हो, छोटे क्वेश्चन में दिक्कत आती है, ठीक है ना। तो आर सी ओ सी एल क्या होगा, R C O C L hydrolysis करे, आर सी ओ एच बन गया, कर दिया भाई, अटैक किया, सी एल बाहर, आर सी ओ एच। अब ये दो ऑप्शन में आ रहे थे काम, H C O C L generally does not exist, तभी तो रोजनमंड वाली रिएक्शन नहीं कराते थे, ठीक है ना। तो इसमें Best आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट। Best ही को आप ये नहीं करेक्शन कर दो, यहाँ हंगामा कर दोगे, उसके साथ कहाँ करेक्शन, वैसे एग्जाम लेट होगा और वो करेक्शन नहीं, तो तुम उसका Best आंसर टिक करके आओ बेटा, हमारा तो यही मानना है, नहीं तो परेशान होगे झूठ मूठ। इथाइल एस्टर कोई भी ले लो, यहाँ ये नहीं पूछा है बस इथाइल एस्टर, तो इथाइल तो ये लेना पड़ेगा, उसमें ऑप्शन से आप सेट करोगे कि सर हम तो मान लो अब C S three M G B R axis में है ना, और फिर इसमें हाइड्रोलिसिस भी करनी है, हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस है इसमें, हम्म, तो ये माइनस और ये प्लस, तो ये हो गया C S three C O M G B R O C two H five और यहाँ सी एस थ्री, इसको निकल गया C S three C O C S three. अब इसकी हाइड्रोलिसिस फिर दोबारा रिएक्शन कर दो किसके साथ, C S three M G B R minus और ये plus C S three C O M G B R C S three C S three H plus O H minus C S three C O H C S three C S three, ठीक है। बोलो तो आंसर अपना। अब ये किसी के दिमाग में एक बच्चा आएगा कि सर आगे तो कुछ लिखा नहीं है कि एथिल एस्टर में कौन सा लें हम, तो देखो एक जो यहाँ पे एथिल एस्टर में ये जो भी होगा वो एक ही होना चाहिए। जैसे यहाँ देखो गड़बड़ हो गई, यहाँ सी एस थ्री, यहाँ C two S five, C two S five, C S three, ये नहीं हो सकता, ठीक से काम करो। अब यहाँ C two S five, C two S five, तो ये लफड़ा कर सकता है, समझ गए ना। यहाँ C two S five, C three S seven, तो एक काम करते हैं ऑप्शन में एथिल एस्टर लिखा है ना, तो यहाँ कर दो तुम, ये कर दिया सी थ्री एस सेवन कर दो, हम्म, पहले मूल पे आ जाओ। तो इसमें आंसर तो अपने दे रहे हैं क्या, फर्स्ट, सारे सी एस थ्री आंसर कौन सा दे रहे हैं, फर्स्ट। एक बार फिर मूल क्वेश्चन में आते हैं, थोड़ा सा इसके बारे में बता, ये पहले देख लिया क्या कहने का मतलब था हमारा, ये है कौन सा थर्टी थ्री ना, ये है, इस पहले हटाते हैं इसको, क्या आप सही कर लो, यहाँ तो कर दो सी एस थ्री और यहाँ कर दो सी थ्री एच सेवन कर दिया, क्योंकि एथिल एस्टर अब आगे एथिल प्रोपियोनेट है कि एथिल एसीटेट है कि एथिल ब्यूटायरेट है, क्या है ये पता नहीं, तो अपना एक ही होना चाहिए फिर ये, ठीक है ना। तो C S three C S three वाला यही क्या हो गया, बोलो भाई। Next C S three C O C L benzene के साथ benzene C O C S three और सी टू एच फाइव ना भी दिया, हाइड्रोलिसिस तो करनी पड़ेगी, C two H five M G B R, वैसे यहाँ देना चाहिए हाइड्रोलिसिस, नहीं देखा तब भी अपने, क्योंकि ऑप्शन में वैसा कोई है नहीं। हाँ ये एक चीज, इन सब चीज़ों पे ध्यान देना, मान लो नहीं अब ऑप्शन नहीं है तो तुम क्या करेक्शन है वहाँ ऐसे नहीं आना, आपको उसका Best आंसर पिक करना है, क्योंकि वैसा कोई ऑप्शन है नहीं। तो C O M G B R, क्योंकि इसका हम प्रमाण दे सकते हैं, कई ऐसे क्वेश्चन हैं जिसमें आगे H plus होगा नहीं, लेकिन उसमें ऑप्शन गया, क्योंकि सॉल्ट है रखोगे फिर वो H plus वो एक्सेप्ट कर लेगा। तो यहाँ क्या हो गया C two H five C O H C S three, क्योंकि टॉलेंस एजेंट वाली ये क्वेश्चन याद होगा तुम्हें, मैं लास्ट टू लास्ट ईयर आया था, तो उसमें टॉलेंस एजेंट, भाई टॉलेंस में सॉल्ट बनता है लेकिन उसमें सॉल्ट वाला ऑप्शन नहीं है, फिर आगे अल्कोहल दे रखा है तो उसकी रिएक्शन के लिए एसिड बनाना पड़ेगा, तो वैसे कैटेगरी का काम है इसमें। अब देखो यहाँ पे तुम चाहते तो O M G B R लिख के, अब O M G B R वाला कोई ऑप्शन है नहीं है, इसलिए आंसर आपको ही देना पड़ेगा C two H five C S three O H, कौन सा है फर्स्ट। बात समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ये बात पकड़ लिया ना, क्योंकि वो सॉल्ट हाइड्रोलिसिस, अब C two H five M G B R है, वैसा कोई ऑप्शन नहीं है, तो उसकी हाइड्रोलिसिस करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। नेक्स्ट ये कौन सा क्वेश्चन था, thirty four, thirty five, benzoic acid, benzoyl chloride एक ही है इसमें भाई, पी सी एल फाइव होता तो हो जा, जैसे C S three C O H है, S O C L two या पी सी एल फाइव या पी सी एल थ्री, इसी के साथ क्या करेगा C S three C O C L ये बना देगा, सही है, ठीक है। तो आंसर इसमें कौन सा हो गया, सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, Thirty six, iodoform test is not, देखो आयोडोफॉर्म टेस्ट ये ग्रुप होगा या ये ग्रुप होगा, ये ग्रुप या ये ग्रुप, यही आयोडोफॉर्म टेस्ट देंगे। ठीक है, acetone C S three C O C S three ये है। हाँ याद करना है, ये बताया था हमने C S three C O, यहाँ लोन पेयर वाले हैं तो ये आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं देंगे। इथाइल अल्कोहल ये तो दे देगा, C S three C H O H H दे दिया ना। एस्टिक एसिड ये तो पहले लिख लिया, acetic acid C S three C double bond O O H, lone pair आ गया ना, ये नहीं देगा, मतलब आंसर कौन सा होगा, थर्ड। नेक्स्ट एलाइल साइनाइड, सबसे पहले एलाइल साइनाइड लिखना आना चाहिए आपको। एलाइल साइनाइड कौन होगा, C H two double bond C H C N, sigma pi bond, one single bond equal to one sigma, one double bond equal to one sigma one pi, one triple bond equal to one sigma two pi. तो इसको खोला C H H double bond C H C triple bond N, कितने सिंगल बॉन्ड हैं, one two three four, four sigma, double bond में one sigma one pi, triple bond में वन सिग्मा टू पाई। ठीक है, ठीक है ना, क्या है एलिल, एलिल गड़बड़ कर दिया हमने, एलिल ये नहीं है भाई, एलिल ये नहीं है, ये एलिल साइनाइड लिखो पहले दोबारा, C H two allyl vinyl, C H two double bond C H C H two C triple bond N, ये है एलिल, समझ गया ना। वो तो कौन सा हो जाता है, विनाइल। खोलो C H H double bond C H C H H C triple bond N. अब सिंगल बॉन्ड काउंट करो, one two three four five six seven, seven sigma plus double bond one sigma one pi, triple bond one sigma two pi, four seven eight nine sigma three pi. ठीक है ना, सही है, नाइन सिग्मा थ्री पाई, एक ही option nine sigma three pi का ये, हम्म, ठीक है ना, और कोई ऑप्शन नहीं है। नेक्स्ट चलें, C S three C N का रिडक्शन है, N A plus C two H five O H, Mendius type की रिडक्शन नहीं होती वही है, या एच टू निकल भी करें तो वही है। क्या बनेगा, C S three C S two N H two, bond तोड़ा एच एस लगा दिया, बॉन्ड तोड़ा एच एस लगा दिया। नेक्स्ट हिंसबर्ग, अभी बात की थी, हिंसबर्ग एजेंट क्या होता है, C six H five C O C L. ये क्या करता है, one degree two degree three degree amine को डिस्टिंग्विश करता है। कैसे करता है देख लो आके, C six H five S O two C L plus C two H five N H two, क्योंकि रिएक्शन भी आ सकती है एच सी एल, तो C two H five N H S O two C six H five, ये एन ए ओ एच में सॉल्युबल है, ठीक है ना। दूसरा C six H five S O two C L, C two H five N H C two H five, C six H five S O two N C two H five C two H five, ये एन ओ एच में इनसॉल्युबल, सॉल्युबल नहीं है। और C six H five S O two C L, ठीक है ना, कैसे सॉल्युबल है, क्योंकि यहाँ पे एसिडिक हाइड्रोजन ये था इसलिए एन ओ एच में सॉल्युबल हो गया, यहाँ नहीं है इसलिए नहीं सर, नाम हम सब ये C two H five N C two H five C two H five, reaction होगी बेटा, रिएक्शन ही नहीं होगी, जिससे जाहिर है बात एनसीईआरटी का मैटर है, one degree two degree three degree amine को ये क्या करता है, डिस्टिंग्विश करता है। सही यही बात है। कौन सा क्वेश्चन किया गया था, थर्टी नाइन। अब आगे कस पे फोर्टी, फोर्टी नंबर क्या कह रहा है, एसिड एमाइड की पी टू ओ फाइव के साथ रिएक्शन। चलो देख लो, acid amide P two O five का काम क्या होगा, पानी निकालना, C S three C triple bond N, reduction four H C S three C H two N H two, क्या होगा आंसर, सेकेंड। फोर्टी का आंसर क्या हो गया, सेकेंड, सही है ना, P two O five water. Next 41, चलो प्रोपियोनिक एसिड लिख लिया, प्रोपियोनिक एसिड किसके साथ reaction, S S O C L two, C S three, C S two, C O C L, N S three, C S three, C S two, C O N H two, B R two, K O H, C O क्या हो जाएगा delete, C S three, C S two, N H two. कौन सी रिएक्शन है? हाफमान ब्रोमाइड। कितने मोल बी आर टू बोलो, बोलो यार, एक, एन ए ओ एच चार, आंसर सेकेंड। ठीक है, कितने क्वेश्चन? 41, 42। डायजोनियम सी you C N के साथ रिएक्शन, एन टू निकलेगा, क्या लग जाएगा? सी एन। सिंपल सी बात है। डायजोनियम की तो बहुत फेमस रिएक्शन एन कंटेनिंग में ना, याद आ रही है? चलो नेक्स्ट 43, इथाइल एमीन H G C L two के साथ C two H five N H two, mustard oil N H two, इसमें C H two H G C L two होना चाहिए, है ना, C H two in presence है, इसमें सी एच टू होगा, तो C double bond S double bond S, तो सी टू एच फाइव देखना इधर, N H C double bond S S H, ठीक है ना, H G C L two, ठीक है, तो ये हो जाएगा C two H five N double bond C double bond S, ठीक है ना, सही है ना, ट्वाइस एच जी एस, तो N double bond C double bond S, ठीक है ना, एच जी एस और ट्वाइस एच सी एल निकल गया, तो क्या बन गया? Ethyl thioisocyanate. 2 degree C H two के साथ रिएक्शन कर लेगा, आगे नहीं करेगा, और 3 डिग्री इसके, ये भी 1 डिग्री 2 डिग्री 3 डिग्री एमीन को डिस्टिंग्विश करने के लिए होता है। मस्टर्ड हाफमा, ठीक है ना, अरे बोलो, मस्टर्ड ऑयल वाली बात है, कर लोगे, देख लो। सी एच टू ये किया, ये H G C L two, तो माइनस एच लिख ही दे रहे हैं, H G S twice H C L, बोलो, देख लो, C S two S H H G C L two दिया तो एच जी एस निकल गया और ट्वाइस एच सी एल निकल गया, तो यहाँ डबल बॉन्ड आ गया, N double bond C double bond S. Two degree सिर्फ सी एस टू के साथ रिएक्शन करेगा, आगे H G C L two के साथ नहीं करेगा। और थ्री डिग्री अमीन है तो सी एस टू के साथ नहीं कर, क्योंकि एच ही नहीं है, तो भी ये भी क्या करेगा, one degree two degree three degree amine को डिस्टिंग्विश करेगा। चलें आगे, next 44 C C H five N H two S C L N N two, याद है कौन सी रिएक्शन है? H N O two N N O two S C L, ये है N H two N N O two S C L. इसकी कोई बड़ी सी मैकेनिज्म, मैकेनिज्म बड़ी सी क्या, N two plus C L minus, ऐसे N N two H C L किया, फिर एच एन ओ टू, फिर इसमें N double bond O electrophile insert कराते थे, करते करते अपने चले गए। याद आ रही? वही है बेंजीन डाइजोनियम वाली रिएक्शन है, तो फेमस है, इसी के आगे कई और चीजें बन जाती हैं। करते हैं क्या रिकॉल, बोलो। बेंजीन डाइजोनियम, थोड़ी सी हल्की बात बता दें क्या इसमें? 44, चलो बता देते हैं यार, याद करो ऐसे था N H two N A N O two S C L, तो सब में करते थे अपने क्लास में, एक दिन पूरी प्रैक्टिस ही करी थी। N two plus C L minus, अब इसकी सैंडमेयर गाटरमान एच बी एफ फोर वाली रिएक्शन याद करो, C U S C L C U two C L two S C L, यहाँ सी यू एच बी आर भी हो सकता था, के आई हीट, ठीक है ना, H B F four heat, याद है। फिर इसमें कपलिंग रिएक्शन भी यहीं, तो यहाँ बन जाता था C L C L I fluorobenzene, Balz Schiemann reaction, याद आ रही है बाल सीमन रिएक्शन। और ये कौन सी लिखा था ना, कपलिंग वाली, कपलिंग फिनॉल एनिलीन, और S three P O two, S three P O two heat, benzene बना था, हम्म, C two H five O H, याद है, बेंजीन बना था। ये सब पुरानी बातें लिख रहे हैं अपने, कि आपको बस तुरंत अपना कॉपी निकाला, सब चीजें रिवाइज कर ली, ठीक है ना।
नेक्स्ट 45, 45 कौन सा क्वेश्चन है? When aniline treated with sodium nitrate HCl, उसी टाइप क्वेश्चन है, क्या बनेगा? डाइजोनियम एनिलीन, वही क्वेश्चन समझो, N N O two H C L two plus C L, बस इसको लैंग्वेज में लिख दिया है diazonium N two plus C L minus, ठीक है ना। नेक्स्ट 46, गैब्रियल थैलामाइड, शानदार, किसके लिए होता है? प्राइमरी एरोमेटिक के लिए कि प्राइमरी एलिफेटिक के लिए? बोलो, एलिफेटिक के लिए। क्यों? देखो इधर गैब्रियल थैलामाइड देख लो, ये है सी ओ एन एच, थैलामाइड है कि थैलीमाइड? बोला थैलीमाइड, थैलीमाइड बेस के साथ रिएक्शन कर दी। 1 डिग्री तो इसमें लोग भाप जाते हैं, लेकिन एरोमेटिक नहीं कहना है। अगर मान लें हमने लिख लिया एच सी एल, तो यहां से सी एल निकल पाएगा? बेंजीन से सी एल नहीं निकल सकता, इसलिए ये रिएक्शन नहीं होगी। इसी का आगे C two H five N H two ले लें, हम्म, sorry C two H five C L ले लें, तो ये हो जाएगा C O N C double bond O N और यहाँ सी टू एच फाइव। हाइड्रोलिसिस करोगे, यहाँ ओ एच, यहाँ एच, यहाँ ओ एच, यहाँ एच, ये क्या बन जाएगा? C two H five N H two. मतलब 1 डिग्री एमीन के लिए होता है, लेकिन एलिफेटिक और एरोमेटिक किस में होगा? एलिफेटिक में, मतलब प्राइमरी एलिफेटिक। शानदार चीज है। बोलो चलें next, which one of the following amine will not react with nitrous? H N O two के साथ रिएक्शन, देख इधर 1 डिग्री एमीन रिएक्शन कर लेता है, कैसे? सिंपल हम आर एन एच टू से करें, मिथाइल के साथ तो बहुत शानदार मैटर बता दे रहे हैं। H N O two O H N double bond O, तो R N H H O H N double bond O, H two निकल गया, आर ओ एच, क्या बन गया? R O H plus N two plus H two O, ये बना। बोलो भाई सही है ना? 2 डिग्री एमीन है मान लो, तो आर एन एच यही बता दे रहे हैं, R N H R O H N double bond O, याद करो पीला तेल, R N R N double bond O, क्या हो गया? पीला तेल, याद आ रहा है? 3 डिग्री एमीन के साथ रिएक्शन सॉल्ट बनेगा, तो जनरली वो नाइट्रोजन नहीं देगा फिर। हम्म, इसमें तो निकल गया ना, एच टू निकल गया। क्या कह रहा है, अम्ल के साथ क्रिया करके, लेकिन इसमें टू डिग्री नहीं है ना, इसमें तो ये है, ये नाइट्रोजन दे देगा एन टू, ये भी वन डिग्री, ये भी वन डिग्री, ये नहीं देगा। इसमें क्वेश्चन ये पूछा कौन नाइट्रो, हम पूरी बात बता रहे हैं। वन डिग्री के साथ एल्कोहल बना देगा जनरली, टू डिग्री के साथ नाइट्रोसो पीला तेल बना देगा, और थ्री डिग्री के साथ सॉल्ट बना देगा। ये भी एक टाइप से एच एन ओ टू भी डिस्टिंग्विश करने का काम आता है। इसमें क्वेश्चन शानदार बढ़िया अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि एन टू गैस किसमें निकलेगा, ठीक है ना, तो वन डिग्री में निकलेगा। अब एक बात इसमें सुन लो, अगर C S three N S two के साथ रिएक्शन करते हैं तो इसमें और सारे बहुत सारे प्रोडक्ट बनते हैं। अगर specially C S three N S two H N O two के साथ रिएक्शन करेगा, ये किसका क्वेश्चन जानते हो, एग्जाम्पलर का। एच एन ओ टू के साथ रिएक्शन करी तो R O H R O N O R C L और यहाँ सी एस थ्री, वही C S three N S O H है, वो सी एस थ्री है, यहाँ C S three O H बना और इसके C S three plus minus H plus निकल गया, C S three O C S three. ये सब बता जा चुके हैं, इसलिए हम केवल रिकॉल करा रहे हैं। ईथर इसका मेन प्रोडक्ट होगा, बनने को सब बनेंगे, अल्कोहल, नाइट्रो, ये सब, लेकिन ईथर इसका क्या होगा, मेन प्रोडक्ट। ये बात समझ गए, क्या होगा यहाँ पे, C S three O H plus C S three minus H plus निकल गया, ईथर बन जाएगा, ठीक है ना। ये इसके साथ रिएक्शन कर लेगा। तो इसमें ये पूछ ले कि मिथाइल एमीन की रिएक्शन एच एन ओ टू के साथ, तो मेन प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो क्या बताओगे, ईथर। ये JEE में आया क्वेश्चन है बेटा, ठीक है ना। कोशिश की है जो भी हमें मिला तो उसके चारों तरफ अपने बता दें चीज़ों को। ये क्वेश्चन सिंपल सा था, उसके आगे ये चीज़ें बतानी जरूरी थी, क्योंकि एग्जाम्पल क्वेश्चन है, सीधे टक से रिपीट हो सकता है पूरा का पूरा क्वेश्चन, ठीक है। Next, nitro group in nitrobenzene, कौन सा क्वेश्चन है, 48, nitro group in nitrobenzene क्या है ये, एक्टिवेटिंग की डीएक्टिवेटिंग? एक्टिवेटिंग है कि डीएक्टिवेटिंग, बोलो। डीएक्टिवेटिंग, तो कहाँ जाएगा, मेटा। मेटा का ऑप्शन कौन सा है, 48 का क्या हो गया, second. Next, oil of Myrben, एक बार इसका आईयूपीएसी नेम किसी एग्जाम में पूछा था। नाइट्रोबेंजीन को कहते हैं ऑयल ऑफ मिरबेन, नाइट्रोबेंजीन है यहाँ। फैक्ट वाइज क्वेश्चन है, very good question, most basic.
मोस्ट बेसिक एनिलीन है, ठीक है, एन एच थ्री इसको कर दो, ठीक है ना। हाँ, बेसिटी का मैटर थोड़ा, रेजोनेंस होने से बेसिटी कम होगी, क्लियर। हम्म, अब ये है सेकेंडरी, ये है टर्सरी, ये है एनिलीन और ये है अमोनिया। याद आ रहा है? ये एनसीईआरटी की बात है, इसलिए हम याद दिला रहे हैं। इस पटना, इस पटना किस केस में? सी एच थ्री वाले के केस में। ये है सेकेंडरी, ये है प्राइमरी, ये है टर्सरी, ये है अमोनिया और ये है एनिलीन। इसलिए ये याद रखना क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज है। और सी टू एच फाइव के केस में क्या होगा? बोल दो मेरे बेटे, मेरे बेटे बेटियां बोल दो, इस टपना, इस टपना, वही secondary, tertiary, primary, ammonia, aniline. इस पटना याद रखना, दोनों एनसीईआरटी में है। सी एच थ्री है तो हाँ एक्वस मीडियम, कुछ नहीं रखा हो तो एक्वस मान के चलना, और दे दे वाटर में तब नहीं, तब जितना अच्छा प्लस आई ग्रुप बढ़ेगा बेसिटी बढ़ेगी। इस पटना सी एच थ्री केस में, इस टपना C two H five case में। और पूछ ले क्यों, ये इससे अधिक बेसिक है क्योंकि प्लस आई, और ये कम है, उसका रीजन स्टेरिक हिंड्रेंस। क्या होगा reason? Steric hindrance. Next, nitrobenzene के अपचयन कौन सा माध्यमिक यौगिक है? नाइट्रोबेंजीन ये है, तो माध्यमिक यौगिक पूछ रहा है ना, तो याद करो अगर इसका ऑक्सीडेशन करते हैं ना तो क्या बन जाता है? नाइट्रोबेंजीन। इसी के इंटरमीडिएट के थ्रू होके जाता है। अगला question next, in methyl alkyl group is treated basicity correct order. Methyl कर दिया ना सी एच थ्री के केस में, बोल दो तुरंत, इस पटना, ये है एनिलीन, ये है अमोनिया। अपने को तो सिर्फ प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी में पूछा होगा तो हम याद ही बोल रहे हैं। सी एच थ्री केस में इस टपना सबसे अधिक कौन होगा? सेकेंडरी, फिर प्राइमरी, फिर टर्सरी, फिर आगे अमोनिया, फिर एनिलीन। इस पटना सी टू एच फाइव के केस में बोलो इस टपना, secondary, tertiary, primary, ammonia, aniline. ठीक है, नेक्स्ट, हाँ, दो नाइट्रोबेंजीन हैं, हम्म, और अब अगर इसमें कोई वैसे वाला डालोगे S N S C L, F E S C L, दोनों रिड्यूस हो जाएंगे, लेकिन इसमें एन एच फोर एच एस या एन ए टू एस भी होता है, एन ए टू एस, तो एक एन ओ टू को किस में चेंज कर देगा, एन एच टू में। एक एन ओ टू किस में जाएगा, एन एच टू। कौन सा है, सेकेंड। ये भी कॉपी में लिखा हुआ सब मैटर है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट, हम्म, बोल दो भैया, सी एच थ्री है, फिर क्या आया, इस पटना, याद हो जाए ये सी एच थ्री का केस है, इस पटना, कोई एक्वस मीडियम वगैरह कुछ नहीं है, तो सबसे अधिक टू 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 ये है इस पटना, इसमें उसमें एन एच थ्री था, इसमें नहीं है, तो फिफ्टी फोर का आंसर क्या हुआ, third. Next C S three C N, C S three M G I, simple सी बात, प्लस और ये माइनस, माइनस और ये plus, C S three C C S three double bond N M G I, hydrolysis H plus O H minus, C S three C C S three O H O H H two O C S three C O C S three, क्या बन गया, एसीटोन। सिंपल साइनाइड की ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ reaction. Next fifty six, decreasing order of basicity, ethyl है ना, इथाइल के लिए क्या होगा, इस पटना स्टपना, बोलो, इस पटना है सी एच थ्री के लिए, स्टपना है सी टू एच फाइव के लिए, लेकिन यहाँ एक एमाइड है, लिख लो स्टार बना के, amide is less basic than amine, amide is less basic than amine, तो सबसे अधिक सी फिर बी, एमाइड सबसे कम, ये क्या है, amide, amide is less basic, amide amine से क्या होगा, कम क्षारीय। हम्म, बोलो, शानदार, दो बार आया क्वेश्चन है, भोपाल गैस स्ट्रेटजी, भोपाल में methyl isocyanate MIC, C S three N C O, methyl isocyanate MIC, इसी का रिसाव हुआ था। तो इसमें क्या पूछा है, chemical manufacture cause, Bhopal gas strategy, ठीक है ना, वन टू थर्ड, अच्छा अच्छा अच्छा, इसमें तो मामला वो कर दिया क्या, किसके रिएक्शन से बना, तो मिक हमें चाहिए, वो जान गए कि भोपाल का स्ट्रेटजी क्या है, मिथाइल आइसोसाइनेट। अब मिथाइल एमीन ले लो, रिएक्शन पूछ रहा है, मिथाइल एन सी ना H C C O C L two. बहुत शानदार, ये भी क्वेश्चन शानदार आ गया है, मजा आ गया। C S three N double bond C double bond O, कैसे बना ये पूछ लिया, नहीं ये नहीं पूछा था, JEE मेन में पूछा था कि भोपाल गैस ट्रेजेडी में कौन सी गैस का रिसाव हुआ था, तो मिथाइल आइसोसाइनेट इसमें अच्छा कर दिया, बढ़िया, ठीक है। नेक्स्ट, तो आंसर समझिएगा उसमें जो आंसर कौन सा हो गया, मिथाइल एमीन, आंसर थर्ड, ठीक है ना, मिथाइल एमीन और फॉस्जीन गैस, ठीक है ना, वन एंड टू, ये तो है क्वेश्चन नंबर 57, ठीक है। 58, 58 नेक्स्ट, आइसोसाइनेट की हाइड्रोलिसिस कर देते हैं, आर एन सी इसके हाइड्रोलिसिस। एक बात देखो, आर एन सी, पहली बात आईआईटी जैसे एग्जाम में पूछा गया कि आर एन सी की करेक्ट आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर क्या होगी, तो आर एन सी की करेक्ट आइसोइलेक्ट्रॉनिक जो स्ट्रक्चर होती है वो होता है R N plus C minus. क्यों? क्योंकि आर एन सी ये है, तो ये बॉन्ड तो कोई तोड़ा नहीं, तो इस पर प्लस जो देता है उस पर प्लस, जो लेगा उस पर माइनस, तो ये आर एन सी हाइड्रोलिसिस किया, तो देखो आर एन पे प्लस सी पे माइनस, लेकिन इसको तोड़ रहे हैं अब, माइनस और ये प्लस, माइनस और ये प्लस, माइनस और ये प्लस, तो R H plus O H minus, ठीक है ना, माइनस के पास क्या आ जाएगा प्लस वाला, तो H H H plus C minus O H O H O H, यहाँ से क्या कर दो एच का ट्रांसफर, तो ये बन जाएगा आर एन एच टू, और यहाँ से पानी निकाल दो plus H C double O H. शानदार मैकेनिज्म, पहले बोल्ट करके आराम से देख लो। इसमें पूछ सकता है कि आर एन सी की करेक्ट आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर क्या है, वो दूसरा इसके हाइड्रोलिसिस से, तो वो क्वेश्चन है कौन सा हो जाएगा, one degree amine and formic acid, ठीक है। Next, which of the following reducing agent likely most effective, तो यहाँ क्वेश्चन हमने चेंज कराया था, लेकिन N A B H four को N A B H four भी नहीं करता है, हाँ, तो वो तो क्वेश्चन चेंज कराया, लेकिन इसी क्वेश्चन के लिए अगर हो तो Best कौन सा होगा, एच टू निकल। उसमें हमने कहा था ना कि एमाइड को एमीन में कन्वर्ट करने के लिए कौन नहीं होगा, तो N A B H four भी जनरली नहीं होता, और पीसीसी ऑप्शन दे रखा था, याद आ रहा है? तो पीसीसी भी, पीसीसी तो आंसर है, N A B H four भी नहीं करता, लेकिन इसी क्वेश्चन की बात हो रही है, छोड़ो इसी क्वेश्चन की बात करते हैं अपने। तो कौन अब सर्वाधिक प्रभावी होगा, तो आंसर एच टू नहीं, क्योंकि N I L I L H four एक महँगा अभिकर्मक है और ये आंसर इसमें एच टू के लिए लेके चले जाना, ठीक है ना, क्योंकि वो बहुत डाटा बेस्ड टाइप का क्वेश्चन है। खैर लेकिन ठीक है। सी एस थ्री, तो ये बन गया benzene N H C O C S three C S three B R C S three C O H N H C O C S three और यहाँ क्या हो गया बी आर और यहाँ सी एस थ्री। अब यहाँ मजबूरी है, नहीं तो ये पैरा भी जाता, लेकिन पैरा क्या है, ब्लॉक है। अब क्या कर दिया H two O H plus, तो ये हो गया N H two B R और यहाँ क्या है सी एस थ्री, ये आंसर है। समझ गए ना, ये कॉन्सेप्ट ऑफ प्रोटेक्शन एनसीईआरटी का मुद्दा है। अगर यही सिंपल ये हटा देते और ये होता आगे ये, तो ये ऑर्थो बना जाके कहाँ जाता, पैरा पे। सही बात। नेक्स्ट, वाटर एक्वस मीडियम में, aqueous in aqueous medium not considering स्पटना स्टपना, जितना अच्छा प्लस आई इफेक्ट होगा बेसिटी उतनी ही अच्छी होगी। हाँ, तो टर्सरी फिर सेकेंडरी फिर प्राइमरी। गौर करना, अभी हम स्पटना स्टपना खूब चिल्ला रहे थे ना कि स्पटना हो जाएगा सी एस थ्री में, स्टपना सी टू एस फाइव में स्टपना हो जाएगा, लेकिन एक्वस मीडियम में आपको कोई स्पटना स्टपना नहीं देखना है, सीधे क्या करना है आपको, plus I effect, plus I effect basicity को बढ़ाएगा। ठीक, नेक्स्ट 62, ये हो गया X C six H five N two plus C L minus, ये हो गया C six H five C N, hydrolysis करोगे क्या बनेगा C six H five C double O H. कौन सा आंसर है, सेकंड। 62 का क्या आया, सेकंड, बेंजोइक एसिड, ठीक है ना। ठीक, in this reaction C S three C N C, ठीक है, तो C S three C triple bond N, क्योंकि टू एच है तो यहाँ रिडक्शन होगा, टू एच तो सी एच थ्री, ठीक है, C H double bond N H, ये हो गया। अब कह रहा है हाइड्रोलिसिस, तो H plus O H minus, minus और ये प्लस, माइनस और ये plus, C H three C H O H O H, और यहाँ से क्या निकाल दो, एच टू ओ, तो C H three C H O. Answer क्या हो गया, थर्ड, ठीक है। R N H C double bond O H P O C L three, ये बन जाएगा। पी ओ सी एल थ्री काम क्या है, एच टू निकालना, R N triple bond C, ठीक है, एच टू निकाल दिया, क्या बन गया, C. Next three four tri nitro bromo tri bromo aniline, ठीक है ना, सिक्सटी फाइव, ठीक है, three four five B R और डाइजोटाइजेशन करनी है, N N two H C L, ये हो जाएगा N two plus C L minus B R B R B R S three P O two, शानदार क्वेश्चन ये भी है, S three P O two, ठीक है, ठीक है ना, सही है। आंसर कौन सा होगा, one two three tribromo benzene, sixty five. Next चलें, positive carbylamine test sixty six, positive carbylamine test, carbylamine test कौन देगा, वन डिग्री एलिफेटिक या एरोमेटिक एमीन, ठीक है ना, तो एन एन डाईमेथिल एनिलीन नहीं देगा, two four six, two four dimethyl aniline, N H two C H C L three K O H, क्या हो जाएगा, एन सी, और यहाँ क्या हो गया, C S three C S three. Sixty six का आंसर क्या हो गया, सेकंड। Sixty seven next, कपलिंग रिएक्शन है तो diazonium N two plus C L minus, ठीक है ना, और इसकी रिएक्शन कर लेते हैं एन एन डाइमेथिल एमीन के साथ, N C S three whole twice, यहाँ क्या है एच, क्या निकाल दिया एच सी एल, ठीक है ना, ये क्या बन जाएगा एन डबल बॉन्ड एन, जो जो दे रखा है उसको देखो, यहाँ benzene N C S three whole twice, कौन सा होगा आंसर फर्स्ट, ठीक है। 68 बेंजीन है नाइट्रे, अच्छा तो बेंजीन का नाइट्रेशन करोगे क्या आ जाएगा N O two S N S C L, S N S C L डालो या F E S C L डालो, किसमें चेंज होगा N S to. Sixty eight का आंसर क्या हो जाएगा सेकंड, प्रोडक्ट पूछा ना सेकंड। नेक्स्ट 69, ठीक है, हाँ बेसिटी है तो सबसे पहले ग्वानिडीन टाइप का स्ट्रक्चर, फिर आप एमाइड सबसे लेस है, ग्वानिडीन टाइप का स्ट्रक्चर कौन है, H plus लेने के बाद ये रेजोनेंस द्वारा स्टेबलाइज होगा, तो सबसे अधिक जो स्टेबल, सबसे अधिक H plus लेने के बाद तो 1 हो जाएगा, और फिर इस पटना यह है 2 डिग्री, थर्ड, सेकेंड और लास्ट में 4। Amide is less basic than, amide is less basic than amine, ठीक है। और ये कौन सा है, ग्वानिडीन टाइप का स्ट्रक्चर है, H plus लेने के बाद इसकी बेसिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ध्यान है ना। नेक्स्ट कार्बिन एमीन टेस्ट, रिएक्शन करोगे क्या हो जाएगा एन सी फेनिल आइसोसाइनाइड, कौन सा आंसर होगा फर्स्ट, 70 का फर्स्ट। नेक्स्ट 71 medicine, which among the following is correct. हम्म, इसमें देखो क्वेश्चन अधूरा, which among the following is correct. एक रिएक्शन है कौन सी, फॉर्मेल्डिहाइड की, यहाँ क्वेश्चन में फॉर्मेल्डिहाइड अमोनिया के साथ रिएक्शन करेगा तब की बात पूछ रहा है, तो फॉर्मेल्डिहाइड अमोनिया के साथ रिएक्शन करेगा तो ये बनेगा, ठीक है ना। ये पहले क्वेश्चन देख लिया, इस क्वेश्चन, इस रिएक्शन के लिए बात हो रही है। अब जब फॉर्मेल्डिहाइड अमोनिया के साथ रिएक्शन करेगा तो ये बनेगा C S two six N four hexamethyl tetramine, hexamethyl tetramine, और इसी के एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन करोगे तो क्या बन जाएगा? R D x. पहले तो क्वेश्चन लिख लो, 71 में क्या है, फॉर्मेल्डिहाइड अमोनिया के साथ रिएक्शन है। अब पूछ रहा है which among the following is correct, ठीक है ना, ठीक है। इसका आर डी एक्स, यह एक पॉलीहेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड है, स्ट्रक्चर जानते ही बना दे। देखो N C S two N C S two N C S two, ठीक है ना, ठीक है। और इसी के एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन होती है, तो सभी यहाँ क्या लग गया, N O two, N O two और यहाँ एन ओ टू, क्या बन गया ये आर डी एक्स, ठीक है ना। अब देखो पॉलीहेट्रोसाइक्लिक है, इसका यूज होता है जो यूरिनरी इन्फेक्शन वाले, यूरिन इन्फेक्शन, हाँ, और ये एक्सप्लोसिव है, तो देख लो प्रोडक्ट यूज एज मेडिसिन सही है, प्रोडक्ट हेक्सामेथिल टेट्रामीन सही है, पॉली, तो मतलब आंसर क्या हो जाएगा फोर्थ। आंसर क्या है इसका फोर्थ, ठीक है। नेक्स्ट सही क्वेश्चन है, क्वेश्चन लिख लिया फॉर्मेल्डिहाइड अमोनिया के साथ। 72 R N S two, R N S two C six H five S O two C L, R N H S O two C six H five, ठीक है, ठीक है ना। कौन सा आंसर होगा थर्ड। 72 का क्या आ जाएगा third. Next, the strongest base among the following, जिसमें रेजोनेंस ना हो, कौन सा स्ट्रॉन्ग बेस होगा जिसमें रेजोनेंस ना हो? इसमें भी रेजोनेंस है, इसमें भी है, इसमें इसमें नहीं है, तो ये स्ट्रॉन्गेस्ट बेस होगा, ठीक है ना। Next, aldol C S three C आमने सामने रख दिया, रख दिया, और क्या करोगे, पानी निकाल दिया, क्या निकाल दिया, पानी, क्या बन गया C S three C C S three double bond C H C O C S three. कौन सा आंसर हुआ फर्स्ट, 74 का फर्स्ट। 75 सही है, चले आगे 75, देख लो बेटा, at pH glycine exist, pH equal to four मतलब मामला क्या है, एसिडिक। कोई स्ट्रक्चर दे रखा हो, मान लो N H two C H two C double O H, तो एसिड में बनाना है तो ये तो ऐसे रहेगा, और इसमें क्या करोगे, H plus जोड़ दोगे, N H three plus C H two C O O H. ठीक है, कोई लफड़ा कर लोगे, बोलो। तो इसमें बात हमने 59 की, तो इसमें कोई चेंजिंग नहीं करना है बेटा, सुन लो। 59 वाले में आपको एमाइड से एमीन बनाना है, तो Best रिएजेंट पूछ रखा है, तो उसको एस्टोनिकली Best जाएगा, क्योंकि एल I L S four महंगा विकर्मक होता है, और जो इसमें N A B H four generally करते नहीं है, ठीक है ना। उसमें चेंज करने को कहा था, तो उसमें आंसर अगर मान लो जो क्वेश्चन लिखवाया था ना किसमें क्या होता है, N A B H four P C C दोनों हो जाएगा उसमें, ठीक है। ये 75 क्वेश्चन हुआ, कर लोगे। अब इसमें अगला आपका डेली लाइफ वगैरह का question, daily life polymer biomolecule, तो इसको आप आराम से करना। क्वेश्चन अपने एक दो जगह मैटर था तो क्वेश्चन लिख ही दिया था, जैसे यूरोट्रोपिन वाला था, ठीक है। लॉकडाउन का एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो गया, उसमें कोई ज़्यादा परेशान मत हो बेटा, सबके साथ है वो दिक्कत, अपने भी परेशानी हो रही है कि बच्चे अपने दुखी हो रहे हैं। खैर थोड़ा सा पेशेंस रख के, दिमाग को संकुचित करके अपना आराम से काम करो, रेगुलर रोज पढ़ते रहो, ठीक है ना, जितना हो सके पॉसिबल, ठीक है ना, करोगे, ठीक है। Thank you, best of luck.